मुझा नवश्कास वाताव सभीका बजारों के सितारे में मैं होप के साथ अखले शाटी और बजारों के सितारे में आप सबके लिए एक बब फिर से लेकर आगया हूँ यहाँ पर आज का राशी फल शेर बजार, कमुर्टी बजार माई बिग बलीस है इसके जाट बजारों के सितारे में शुरुवात कलदे आज के राशी फल की जानेंगे कि आज वो कौन सी राशी होंगी जो आज लाब कमान की स्थिती में रह सकती हैं किन राशों में आज अच्छा मुनाफा देखने को मिल सकता है किन राशों का आज आज वो कौन सी शेर होंगे जिनके अंदर आज अच्छा मुनाफा का माकेश चल सकते हैं और ये भी जानेंगे कि कमुनिटी बजार कैसा रहेगा कमुनिटी बजार में क्रिशी फसलों का बजार और नौन एगरी कमुनिटी का बजार कैसा रहेगा आगे जागी किस क्रिशी सबसे पहले जानेंगे आज का राशीफल और आज का राशीफल जानने के लिए इस वक्त हमासा जुड़े में हैं बजार के जाने माने एश्टो मानी गुरू करनल अजे जी बहुत-बहुत स्वाथ आपका मार्केट टाइम्स के सभी दर्शक बंदूगों को करनल अजे सीओ अजे एस्टो मानी गुरू की तरफ से बहुत-बहुत शुपकामनाएं और शुप्रभाथ आज 3 दिसंबर सं 2020 आज क्या संभावनाएं बनेगी इसके अपर हम चच्चा करने वाले हैं सबसे पहले 12 राशियां 12 जोतिश में 12 राशियों को चार तत्वों में यानि 4 elements में लिवैड किया गया है अगनी तत्वी वायू और जल अगनी तत्वी तीन राशियां 159 आज दिन निश्रित रह सकता है 12 से एक बजे के बीच में रखिया अत्रिक साथ धानी दो-चै-दस प्रफित रत्किराशियां हैं दिन आपके लिए मुफिद है अच्छा है लाव कमाने की स्थिती में रह सकते हैं तीन-साथ-ग्यारा वायू तत्वी तत्वी तरफ इशारा कर रही हैं दो से तीन बजे के बीच में आप रखिये प्रिसाथ दाली चार-अट-बारा जल्टत की राशियां है आज दिन संभाव के मुफिद नहीं है लाव कमाने की स्थिती में शाहिद नार हैं विशेशकर एक से तीन से चार बजे के बीच में तो आपको स्क्रीन छोड़के कहीं नहीं जाना है वर ना नुकसान होने की प्रबल करण sujet 언제 अब कर्ni जी से जाना आज करारा शीषक अब कर लिचा सकते हैं सबसे पहले क्रिषिफस्वादि की युप में Garden जै उन्चलं में कफी तेशी साथ ट्रेड कर तनजरा रहा है बिन्हुराद छल ने 3000 का आंखडा पार कर लिया अब आपको यहां शी नार्फ अब आगे कपास खली में कैसा रुजान देखने को मिल सकता है कि कपास खली के लिए हम लगातार आपको मार्केट टाइम्स टीवी पर अपना अपना मत्त दे रहे हैं और सबसे पहले आपको कपास के अंदर तेजी की बात कई ती सिक्टमबर बाह में जब सो में से सो कि मार्केट बिचल विश्यसर के और सिफीश चेज़ा बड़ी मंधी की बाते कर रहे हैं और बहुत अच्छी की के के माद्यम से हमने यही कहा था कि कपास के अंदर तेजी है और यह जो यह वाइट सोना है जिसे कपास है यह निशित रुप से कि इसमें अची तेजी की संभावनाय बनती है और ऐसे ही कुछ हुआ अक्टूबर नॉंबर आते आते लगबग बजारों के अंदर 40% से अधिक की तेजी दर्ज हुई और यह तेजी नाकेबल भारत में हुई अपितू विश्व के तमाम देशों में भी हुई इसमें अमेरि जिन अब जोब वब आप देशाएं और उसका नतीजा यह वा कि जो भी आप्रोड़क्त हैं जो भी उसके वाइपर कौटन के यानि कपास के बायप्रोडक्ट हैं चैनल कोटन सीड ओयल हो या फिर कौटन सीड ओयल के को जो की कपास ख़ली अविनोला कली के नूप्ते जना तो मिल बंद हो रही है या उसके अंदर नीचे गरते हैं तो उनको बजार में वारा नहीं कहाता और यदि नहीं खरीते हैं तो बस तो मिले बंद हैं कि और थी यह क्रम कि यूद और मिल बंद हो रही है अव यह पॉइंट निश्य ट्रुप से कहने वाली और समझने वाली बात है यदी सत्रास्ती भजारोंstell को etat लिए बाइदे पर रोक लगाने की बात हो रही है कि रहाए पर रोक लगा दी जाए तो इसे भी कुछ फ़रक पड़ जाएगा लेकिन अंतरास्टे वजारों के भाव को कैसे रोको गया कपास खली ककास के अंदर जब इन्हीं एदी आफ पोरा और लगंवं से लगंव से निकल लेका तो उसका खली कहां तो ये बुनियादी चीजह है इसको समझना जानना बहुत जुरूरी है इसके बगर आप नहीं जान पाओगे कि खली के क्या पोजिशन है आप खली का बाव तीने जार के पर निकल रहा है तो इसके मेर कोई आश्चरे वाली बात नहीं है और यह निकलना ही था जिसका अनुमान और विशलेशन आम लगाता आप पार आपको दे रहे हैं जी और अलग-अलग उलग लोग शकायत ही बूए तैजी हो रही है तो क्या तेजी अंतराष्य बजारों के विप्रित हो रही है सवाली है उत्तर भी बिल्कुल क्लियर है कि अंतराश्ची बजारों में तेजी है जब अंतराश्ची बजारों में तेजी है तो आपका बजार उससे अच्छुता कैसे रहेगा बिल्कुल नहीं रहेगा आप सोना है चांडी है कच्छा तेल है आप कच्छा तेल के अंदर प्रवारत का बजार चंद सटे बाजों के हाथ में नहीं है अंतराश्टी आज ग्लोबल विलेज आए चाहे अमेरिका हो जर्मनी हो बारत हो इन सभी का बजारों का एक दूसरे पर प्रभाव पड़ता है और यही अनुमान और विशलेशन करने का काम हम मार्केट विशेशिदे का है अदि हम लोग नहीं कर पा रहे हैं तो उसमें गल्टी हमारी है उसको बजारों को और उसके अपर क्यों आप दोस्त दे रहे हैं यही मेरा कहना है कपाज खली के अंदर छोटी अब़ी के अंदर कोई शक नहीं है इसका हम आपको अगरी मनुमान देंगे और आप मार्केट टाइम सीवी को लगाता देखते रहिए हमारे शूर्स को लगाता देखते रहिए तो आपको इसका पूरा-पूरा फाइदा भी मिलेगा लेकिन एक ही दिन में सारी चीज मिल जाएगी यह संबब नहीं है क्योंकि इसके लिए आप को लगातार शो देखने पड़ेंगे लगातार चैनल पर विजिट करना पड़ेगा जी अकले जी करनल जी नहीं बताया कि वायदा में लगा देना या फिर सरकार को चिठ्थी लिख देना या फिर बार-बार रिक्वेस्ट करते रहना कि इसकी कीमते गिराई जाएं, कम करी जाएं, उससे कुछ नहीं होगा, क्योंकि जब अंदराश्चे बजारों से ही कीमते तैह होती ही आती है, तो महां की तेजी कैसे रोकी जाएगी, ये बड़ा सवाल है, अगर महां तेजी रहेगी, तो अपने अभी तेजी ज़रूर बनेगी, और उसको कोई रोग नहीं सकता है, और करनले जी ने जैसा कि अभी बखुवी बताए कि कपास खली में आगी जो तेजी है, छोटी अवदी में वो जाड़ी रह सकती है, इसी बीच मुनाफ़ा वसुली भी ज़रूर बनती नजर आएगी, जिसकी वो अगरी भवेश्यवानी मार्केट आम सीवी के माध्यम से आप लोगों के पहले ही दे दे रहेंगे, करनले जी यहां से बात करें अगर गवार की, तो गवार में हमने देखा है कि एक रेंज में देखने को मिलाता लेकिन कल को वायदा बाजार में निचले सर्किट भी लगते है नजर आए, अब आपको यहां से क्या लगता है, क्या निचले सर्किट से एक फिर से खरीदारी बनेगी और गवार में अच्छी तेजी आएगी? ज़्यादा एरान परिशान होने के आवर सकता है, और आप फंडामेंटल के साफ से चलिए, अपनी शंताओं के आदार पर काम करिए, तो निश्यत रूप से यह मान के चले, कि एना जो भी संभावना बनती है, आप उसके साफ से काम करें, और जो स्पॉट के खिलारी है, ज उसको नीचे इस तर पर खरीदने की चेश्टा कीचे, जब तक आप नीचे इस तर पर नहीं खरीदेंगे, उचे इस तर पर बाल कैसे बेचेंगे, तो आपका बिल्कुल केलियर होना चाहिए, और जो इंटर डे के ट्रेडर है, उनको चाहिए कि इंटर डे के साफ से ट्रे तो बीस ओवर में सारी कहानी खतम है अब टेस्ट मैच कहल रहे हैं तो उसके लिए आपको पूरे दो से तीन दिन मिलते हैं तो दो अलग अलग वैपारियों के अलग अलग ट्रैक्निक्स हैं और उसके साथ से वो फालो करेंगे तो बैटर है और गवार के जो फंडामेंटल है वो थोड़ी से मजबूत है इसमें कोई शक्नी है कल भी हमने यही कहा था और इंटरडे के अंदर जो कल जिनोंने फायदा नीचे तरपे माल खरीब लिया था मुझे लगता है कि आगए काथ दिन के अंदर उसको फायदा मिलने की संभावना बन सकती है और गवार के अंदर कोई बड़ी मंदी की संभावना एक या दो दिन में तो नजर नहीं आ रहेगी यह खले जी जी यह से करने जी बात करेंकर मसालों की तो मसालों में भी हमने देखा है कि कुछ नर्मी बनती नजर आ रही है पिछले कुछ हफतों से एक अच्छी तेजी के बाल मसालों में मु लगता है कि आज हम कॉरिंडर पर बात करें तो बहता रहेगा जहीं जो है नहीं क्या मजबूत है लेकिन जैसे मैंने आपको प्रतम आप में भी कहा था कि आप टेजी और मंदी बजार की फिद्रत है स्वभाव है नेचर है इसको आप चेंज नहीं कर सकते कभी भी एक तरफा मंदी या एक तरफा तेजी किसी भी कमोडिटी में नहीं होगी चाहिए वो कपास खली हो चाहिए कॉटन हो चाहिए सोयावीन हो या फिर मसाला हो लाल मिच में आप देखिए लाल मिच के अंदर हमें आपको तेजी की बायत कही थी जब दिवाली के नौंबर के फर्स वीक क मतादिक कि अनब जो चिली है लाल मिच है वो पर्फेक्ट है इंका लोश भाव के अंदर खरीदने का और उसके बाद एक तरफा तेजी पनी की जिसको कोई समालना मुश्किल हो गया और अब जब तेजी बन चुकी है अब सब चारी तरफ लोग खरीदने की बात कर रहे हैं अब आप उसे जब आपने नीचे दर पे माल खरीदा तो एक मैने के अंदर इसको माल में पुरा मुनाफ़ा तो वसूल करो जब तक नीचे मद्गावं पे लिया गया माल को मुनाफ़ा में करेंगे तो व्यापार कैसे करेंगे तो यही कहना है कि नीचे दर पे जो माल खरीदा था उसको मुनाफ़ा वसूल करें तो लाल मिर्ज के अंदर आने वाले कुछ सत्रा के अंदर हो सकता है कि कमजोरी बन जाए और नीचे की तरफ रुख चला जाए इसी तरह से कौरेंडर के अंदर भी धनिया में देखो आप 6900 से चलके 6800 से चलके 8500 तक का भाव आ गया 2,500 से 2,000 रुपे की तेजी आई तो मुनाफ़ा कब वसूल करोगे जब 2500 रुपे मिल गया है तो आपको उसमें मुनाफ़ा वसूल करना है और यदि वो नहीं करते हैं तो वो व्यपारी वर कैसे है तो यही मेरा कहना है कि यह मसाला हो या कोई भी पैक हो उपरी जब आपको अच्छा मुनाफ़ा मिल रहा है तो उसके अंदर आपको मैं दे रहा हूं और एक और मैं बीच में बोलना चाहूंगा कि यह सारी जानकारिया आपको फंडमेंटल एनलेसिस और फैनेशल एस्टालोजी के सभी प्रयासों से दी जा रही है आप कोई भी व्यपारिक नेड़ना ले रहे हैं उसके अंदर अपना स्वयम का विदेग ज तो इसलिए उपरी स्रों पर मुनाफ़ा वसूल करना बैतर रहेगा जी इसे करनल जी जी बात करें करम नौन एगरी कमुनुटीज की तो नौन एगरी कमुनुटीज में देखें कि कच्छे तेल में हाल ही में एक अच्छी तेजी बनती निजर आईए आपकी क्या राएगी देखें कच्छे तेल के अंदर करकाप को याद होगा कल हमने बुलियन के उपर बात की ती चांदी के उपर सोने के उपर और यहीं कहाता है कि मैं इस लेबल पर खरीदने के लिए तयार नहीं है और कल देखें कल कितनी बुरी तरह से चांदी ने नीचे का इस तर दिखाया और सोने ने भी बड़ा बंदी दर्ज हुई उमेड है कि मरकेट टाइम्स के सभी दर्शक जो हर रोज हमारा ये प्रोग्राम साड़े दस के लगबग देखते हैं उसको उसका वर्पूर लाब उठाया होगा अब मुझे लगता है कि कच्छे तेल के अंदर जो पोजिशन बन रही है उसके ताबित मुझे लगता है कि कच्छे तेल में मैं बिकवाली नहीं करना चाहूंगा मुझे आज कच्छे तेल के अंदर टेजी की संभावनाइं बन सकती है यदि पिक तेल भी में भी aparी सर पे ट्रेड हो रहा है लेकिन मैं आज बिख्वाली नहीं करना चाता हूँ आज मुझे लगता है कि इसमें तेजी की संभावनाइं बन सकती है जी जी यह से कन्य जी बात करें अगर बुलियंस की तो बुलियंस माच कैसे रुजान रह सकता है क्योंकि हमने देखा था कि आज कुछ हलकी नर्मी के साथ जो चांदी है और जो सोना है वो ट्रेड करते नजर आ रहे हैं इंटरेशन मार्किट के अंदर भी बुलियंस के अंदर देखिए एक जहां तक सवाल है कि चांदी के अंदर मुझे कंजोरी नजर आ रही है कल भी मैंने आपको कहा था आज कुना कह रहा हूं कि चांदी के अंदर बचना चाहिए खरीदारी से बचना चाहिए यही मैं कह सकता हूं कि इसके अंदर संभावना मु कैसा कारूबार देखने को मिल सकता है और किन शेरों में आज अच्छ मुनाफ़ अगमा के चला जा सकता है देखिए मैं तुस्टे पहले यही काऊंगा कि शेर बजार के अंदर दी आप देखें तो इसके अंदर बहुत तेजी से वॉलेटेलिटी चल रही है जिए की तरफ द टेड़ कर रहा है बजाज आटो भी गडावट है करिभ़ां एक देखन मिल बाट पांच इसके अतरिक बजाज फा इनस भी डाउन है भारत पेट्रोलियम डाउन है ब्रेटेनिया इंडर्श्टी डाउन है इसके अठरिक कोल इंडिया भी और आइशर मोटर भी डाउनम में इसके अत्रिक इंफोसेस के अंदर थोड़ा सा आदा प्रतिशत की तेजी है और यदि आप और थोड़ा सा आगे और देख लें कि ओएंजी सी भी फ्लैक साई है रिलाइंस इंडस्टी के अंदर आज गिरावट है तो यह सब जो बड़े शैद जो मैं आपसे चाचा कर रहा ह यह निफ्टी के प्रमुक शेर हैं और मुझे नहीं लगता है कि आप कोई बड़ी जो है वो तेजी की संभावना बनती है मुझे लगता है कि कभी भी बजारों के अंदर गिरावट बढ़ सकती है ग्रैस्टीति अनुसार और जो फंडमेंटन अनलेसिस यह कह रहे हैं कि ज अने वाले दो से तीन चार्ट ट्रेडिंग सेशन में हो सकती है और यह मुझे लगता है कि जो शुरुआत है जो है मतलब साल की शुरुआत के अंदर बजारों के अंदर वालेटिटी पूरी रहने की पूरी पूरी संभावना बनती है इसलिए बचना चाहिए यहीं मैं अभी उठावटा के जारी रह सकती है और नर्मी वाला रुजान अभी देखने को मिलता ना रहेगा बहुत बहुत शुक्रीक करने लेज़े जी हमासा जुन निकलो जानगरी साजा करने के लिए तो कुछ ऐसा है रह सकता है आज आपका राशी फर शेर वजार और कमुर्ट झाल